परदेश में चारों लोग सभा सीट फर कांग्रेस की हार के कारणों को जानने के लिए शिमला में मन्थन शुरू हो गया है AICC द्वारा संसद रजनिपार्टेल और पूर्व संसद पील पुनिया को दो दिस्सद असिय कमेटी हार की समिक्षा के लिए बनाई गई है जो आज और कल चारों लोग सभा सीट के मंतरी विधायक संगठन के लोगों से बैठके कर हार के कारण ढूंडेगी और विस्तरित रिपोर्ट पार्टी हाई कमान को सौपी जाएगी बैठक में पहुंची कमेटी सदसे रजनी पार्टेल ने कहा कि लोग सभा चुनावों में हार को लेकर सरकार पार्टी के नेताओं और पदाधिकारियों के साथ बैठक कर समिक्षा की जाएगी सभी से बैठक कर पार्टी आला कमान को रिपोर्ट सौंपी जाएगी और उसके बाद पार्टी हाई कमान अगामी निर्णे लेगा हिमाचल के बाद उत्राखंड में भी हार की समिक्षा की जाएगी और खास तोर पे हमारे नेता कॉंग्रेस अद्यक्ष खरगी साब ने और रहुल जी ने खास तोर पे यहाँ पे भेजा है कि जो चार रोखसभा की चुनों में पार्टी की जो हलत हुई है यहां पार्टी का जो अलुबो हुआ है उसको हम साजा कर दे तो उसके लिए हम सब को मिलने के लिए हैं हम परदेश के सभी परदादीकारियों को questo अभीरम स करेंगे हम इसको करेंगे और यह दोनों आए हैं, फाइट फाइंडिंग कमेटे के सदस्य हैं, ये भी फाइंड आउट करने आए हैं कि क्या रीजन रहे, क्यों हमने चारों लोग सबाइच सीटे हा रही है, उस पर हमारा इनको फीडबैक होगा और ये जो हमारे ब्लॉक के और जिला के अधियक्षार है, उनसे भी फ This news is brought to you by Rainbow International School, Nagrota Bhagwa. noron-curricular area for all around development of students, school provide German language classes along with coaching of sports like cricket, gymnastics, table tennis, weightlifting, horse riding and many moves. School has been accredited with Khelo India Residential Academy of Table Tennis and Weightlifting. प्जा ब्रदिधर प्रिफश्टब चड़कस एक खी रपाज प्थेतरप्टें ली यन होली ऋखिवार्श को भी सनाफ्य आप्छाम अरी क roman that बिशयोवी फिजी स से सफेंग थे इपendsर प्राइ Lights मिनि में प्रॉलाओ ओर इन से अछेिटर इन 92nd system फिजल्सилось research दुर अाजिन अडाल कर ए्टर पहोंड SB mechanics300 in मैं कि अजसेख सूचे सेवब टो प्र प्री थाजन स वीजड ऍटनेख लýक इ्षिय घार चैनलने स्परिप्ट और चैनले मैं इमीडें इशा प्रश शीन इने अजित लो त21 एड कंध splendidly to face difficulties of 21st century.